नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल job gyan kendra पर। दोस्तों, अगर राजस्थान विश्वविद्यालय से आप ग्रेजुएशन करके पोस्ट ग्रेजुएशन करने की सोच रहे हैं, उसके लिए एक एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है URATPG। के उस URATPG exam को लेकर आपका एक नोटिस जारी हो चुका है। क्या इसका क्राइटेरिया है, क्या इसकी डेट रहने वाली है, कब तक फॉर्म भरे जाएंगे, इसके बारे में संपूर्ण बात करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन यानी घंटी को जरूर दबाएं, जिससे कि आपको ऐसी ही सारी की सारी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अपना हर यूनिवर्सिटी का अलग-अलग एग्ज़ाम होता है पीजी में एंट्रेंस के लिए। जैसे कि अगर आपको आईआईटी में जाना है तो आपका आईआईटी जैम होता है, जिसके ज़रिए आप आईआईटी के थ्रू पोस्ट ग्रेजुएशन यानी कि पीजी में एडमिशन ले सकते हो। ब्रज यूनिवर्सिटी से अगर पीजी करनी है तो वहाँ का अलग एग्ज़ाम होता है ब्रज यूनिवर्सिटी के लिए। और सिमिलरली अगर आपको दिल्ली यूनिवर्सिटी से करनी है, दिल्ली यूनिवर्सिटी में पीजी के लिए अलग एग्ज़ाम होता है। और इन सब के अलावा अगर आप राजस्थान विश्वविद्यालय से पीजी करना चाहते हैं, उसके लिए आपको एंट्रेंस देना होगा। राजस्थान विश्वविद्यालय से पीजी कोर्स करने के लिए आपको जो एंट्रेंस टेस्ट देना होगा वो एंट्रेंस टेस्ट है URATPG की Rajasthan university post graduation entrance test 2022-23 session. तो दोस्तों, जो इसका नोटिस है उसके अकॉर्डिंग इसका जो शेड्यूल है वो जारी हो चुका है। तो आपके जो इसका एंट्रेंस टेस्ट हैं उनके जो फॉर्म वगैरह हैं वो आपको जुलाई महीने के अंदर ही भरे जाएंगे। आपके पीजी एंट्रेंस के जो आवेदन हैं वो आपके 16 जुलाई से स्टार्ट हो जाएंगे, यानी कि 16 जुलाई से लेकर 24 जुलाई तक आपके फॉर्म भरे जाएंगे। और आप फॉर्म ये सारे के सारे ऑनलाइन भरे जाएंगे राजस्थान विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर जाकर। अगर URATPG की डिटेल में बात करें तो इसके अंदर अलग-अलग कोर्स होंगे। अगर आपने ग्रेजुएशन में बीएससी किया है तो आप एमएससी के लिए अप्लाई करेंगे। जैसे आपने ग्रेजुएशन में अगर बीए किया है तो आप एमए के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपने ग्रेजुएशन में अपना बीकॉम किया है तो आप बी एमकॉम के लिए अप्लाई कर सकते हैं राजस्थान यूनिवर्सिटी के अंदर। बात करें अगर साइंस वाले विद्यार्थियों की, तो जैसे आप मान लीजिए आप फिजिक्स से या केमिस्ट्री से या बायोलॉजी से, इनसे आप अगर आप एमएससी करना चाहते हैं तो इसके लिए इसमें ऑप्शंस हैं। आप बात करें आर्ट्स वालों की, तो आप एमए करना चाहते हैं आपकी हिंदी, पॉलिटिकल, हिंदी, हिस्ट्री, इनसे, तो इन सब के लिए इसमें ऑप्शंस हैं। इसके अलावा आपके एमकॉम के कोर्स भी हैं और भी बहुत सारे आपके कोर्स हैं जिसके लिए आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। इसके लिए पहले आपको एंट्रेंस के लिए फॉर्म भरना होगा और फॉर्म भरने के बाद आपको एंट्रेंस टेस्ट देना होगा। उसके बाद में आपकी मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी जिसके आधार पर आपका चयन होगा। इस एग्ज़ाम का जो आपका एंट्रेंस टेस्ट है वो आपका 3 अगस्त से स्टार्ट होगा और 3 अगस्त से लेकर 10 अगस्त तक आपका एग्ज़ाम होने वाला है।
और इस URAT PG exam entrance exam की एक ख़ास बात और है कि ये आपका एग्ज़ाम का जो प्रोसेस है वो बहुत ही जल्दी पूरा हो जाता है। जैसे कि आपके 16 जुलाई से लेकर 24 जुलाई तक फॉर्म भरे जाएंगे, उसके बाद आपका 3 अगस्त से लेकर 10 अगस्त तक आपके एग्ज़ाम ले लिए जाएंगे। उसके बाद बहुत ही जल्दी आपकी काउंसलिंग हो जाएगी और काउंसलिंग के बाद आपको इसमें एडमिशन दे दिया जाएगा। देखिए आपका 3 अगस्त से अलग अलग सब्जेक्ट के एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे एंट्रेंस के टेस्ट के लिए। आपके एंट्रेंस एग्ज़ाम होंगे, आपका हर विद्यार्थी के सब्जेक्ट वाइज अलग अलग होंगे। जैसे किसी का फिजिक्स का है तो एमएससी के तो उसकी फिजिक्स का अलग एग्ज़ाम होगा, मैथ्स वाले का अलग एग्ज़ाम होगा, केमिस्ट्री वाले का अलग एग्ज़ाम होगा। विद्यार्थी कितने सब्जेक्ट के लिए फॉर्म भर सकता है? जैसे कि आपने ग्रेजुएशन तीन सब्जेक्ट से करी है तो आपके ग्रेजुएशन में क्या है कि तीन सब्जेक्ट होते हैं आपकी बीएससी के अंदर और आपके बीए के अंदर। आप यहाँ पर दो से लेकर तीन सब्जेक्ट तक के लिए अप्लाई कर सकते हो ग्रेजुएशन के लिए, पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए। अगर आप यहाँ पर एक सब्जेक्ट के लिए फॉर्म लगाते हो तो आपकी यहाँ फ़ीस रहने वाली है सात सौ रुपये। अगर आप दो सब्जेक्ट के लिए फॉर्म लगाने वाले हो तो आपकी फ़ीस रहने वाली है नौ सौ रुपये। अगर आप तीन सब्जेक्ट से फॉर्म लगाते हैं तो आपको यहाँ पर ग्यारह सौ रुपये पे करने पड़ेंगे। आपको जनरल कैटेगरी की फ़ीस बताइए और बाकी आपकी एस सी एस टी की थोड़ी बहुत इनसे कम रुपये ही लगते हैं। अब ये तो थी आपकी एग्ज़ाम की शेड्यूल डिटेल्स और आप कितने सब्जेक्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो इस सब के बारे में। और अगर बात करें कि आपका एग्ज़ाम होने के बाद आपकी जो मेरिट लिस्ट है, आपकी जो कट ऑफ है वो किस हिसाब से होगी, तो उसके लिए यहाँ पर क्या होता है कि जो एंट्रेंस होगा उस एंट्रेंस में आपके जो मार्क्स आएंगे उसका सत्तर परसेंट वेटेज लिया जाएगा। मान लीजिए आपके सौ में से अगर सत्तर नंबर आते हैं तो आपको सत्तर नंबर आपके यहाँ से लिए जाएंगे। आपके जो बीएससी, बीए और बीकॉम के अंदर जो आपके एग्रीगेट मार्क्स आते हैं उसका आपका तीस परसेंट इसमें जोड़ा जाएगा। फिर इन दोनों मार्क्स को मिलाकर आपकी जो कट ऑफ है, फाइनल मेरिट लिस्ट है, वो बनाई जाएगी। इन्हीं मार्क्स के आधार पर आपकी जो मेरिट लिस्ट है और कट ऑफ लिस्ट है वो आपकी जारी की जाएगी और आपका सिलेक्शन इसी आधार पर होगा। आपको फिर से रिपीट कर देता हूँ कि जो आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम है उसके आपका सत्तर परसेंट वेटेज लिया जाएगा और आपका जो बीएससी, बीए, बीकॉम आपकी ग्रेजुएशन है उसके अंदर आपके जितने भी मार्क्स आए हैं उसमें जो एग्रीगेट मार्क्स होते हैं उनका आपका थर्टी परसेंट लिया जाएगा और उन दोनों को जोड़कर आपका जो फाइनल मेरिट लिस्ट है, कट ऑफ है, वो बनाई जाएगी। तो यहाँ पर आपका ये सब होने के बाद में आपका रिजल्ट जारी हो जाएगा, आपका जो final cut off merit list है वो जारी हो जाएगी। फिर क्या होगा कि फिर से आपका शेड्यूल टू यूनिवर्सिटी के द्वारा जारी किया जाएगा, जिसके अंदर आपको वापस से फॉर्म लगाना होगा काउंसलिंग के लिए। तरीके से आपके पीटीईटी के अंदर काउंसलिंग होती है, सेम वैसे ही यहाँ पर काउंसलिंग होगी। इसके अंदर आपको एक और फॉर्म भरना होगा जिसके अंदर आपको पूरी पूरी डिटेल्स भरनी होंगी, जिन डिटेल्स में आपको बताना होगा कि इतने मार्क्स आपके इस एंट्रेंस एग्ज़ाम में आए हैं और इतने मार्क्स आपके बीएससी के अंदर हैं। सबको मिलाकर आपकी मेरिट लिस्ट तैयार होगी, जिसके बाद में आपकी फ़ाइनल फ़ीस लगेगी और आपका पीजी कोर्स के अंदर एडमिशन ले लिया जाएगा राजस्थान विश्वविद्यालय डिपार्टमेंट के अंदर।
तो ये थी आपकी बड़ी और बहुत ही इम्पोर्टेंट अपडेट। ऐसी ही और बहुत सी इम्पोर्टेंट अपडेट और इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में किसी नए टॉपिक और अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, राम राम और आपका दिन शुभ हो।